Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं बहुत ही ब्यूटीफुल सा स्लीव्स का डिज़ाइन, जिसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ये पेस्टिंग पेपर ली है और इसकी लेंथ और विड्थ मैं आपको बता देती हूँ। लेंथ मैंने इसकी ट्वेल्व इंच की रखी है और विड्थ जो है मैंने इसकी फाइव पॉइंट फाइव इंचज़ की रखी है। तो इसको यहाँ से हम डबल फोल्ड कर लेंगे, बिल्कुल बराबर से हमें इसको फोल्ड कर लेना है। तो मैं यहाँ पे इसको अच्छे से फोल्ड कर ले रही हूँ। तो फोल्ड कर लेने के बाद हम इसको यहाँ से देखिए, हम दोनों स्लीव्स के लिए इसी में से डिज़ाइन बना लेंगे। तो यहाँ से हम दोनों स्लीव्स के लिए इसको अलग-अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे ये दोनों स्लीव्स के लिए हमारे पास पेस्टिंग पेपर आ जाएगी। अब एक पोर्शन को हम अपने पास रख लेंगे और एक को हटा देते हैं। तो यहाँ से इसको फिर से हमें डबल फोल्ड कर लेना है, बिल्कुल बराबर से फोल्ड कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे हम मार्किंग करेंगे। तो नीचे की साइड से यहाँ पे हम तकरीबन एक इंच पे निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं एक इंच पे यहाँ पे निशान लगा दूँगी। देखिए यहाँ पे एक इंच पे लगाएंगे। अब ऊपर की साइड से आधा इंच छोड़ के हम आधा इंच पे ही मार्क करेंगे। ये जो दोनों मार्क हमने किए हैं इन दोनों को हम मिला देंगे। तो देखिए मार्किंग यहाँ से बिल्कुल बराबर से सीधा मिलाना है हमें इसको। तो देखिए मार्किंग हमारी कंप्लीट हुई। अब सेम मार्किंग पे हम इसकी कटिंग कर देंगे। देखिए यहाँ से इसको कट कर देंगे तो कुछ इस तरीके से हमारे पास ये आ जाएगा। अब हम इसे कपड़े पे पेस्ट कर लेंगे। तो देखिए मैंने कपड़े पे पेस्ट कर लिया है और इसके इधर मैंने सिर्फ आधा आधा इंच ही कपड़ा छोड़ा है। अब इस कपड़े को हम इसके ऊपर इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इस पे हम सिलाई लगा के इसको कंप्लीट करेंगे।
तो देखिए यहाँ पे हमने इसको सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है। अब हमें अपनी स्लीव्स को लेना है। तो स्लीव्स को ऐसे यहाँ से डबल फोल्ड कर लेंगे और सेंटर में एक कट लगा देंगे इस तरीके से। तो यहाँ पे इसमें हमने कट लगा दिया है। सेम हम इस तरीके से इसमें भी कट लगा देंगे। इसको भी डबल फोल्ड करेंगे और एक कट यहाँ से लगा देंगे। तो देखिए इस डिज़ाइन को हमें नीचे वाले पोर्शन से मिलाते हुए रखना है, नीचे वाली साइड से रखना है और स्लीव्स की राइट साइड रखनी है। यहाँ पे मैं इसको बिल्कुल सेंटर से मिलाते हुए पिनअप कर दूँगी, जिससे सिलाई लगाते समय कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे हम इसको अच्छे से पिनअप कर दिया है हमने इसको। अब बुकरम के बिल्कुल बराबर बराबर में हम इस पर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए ध्यान दी दी तो देखिए अब हम इसके ऊपर ऊपर सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लग के हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसे यहाँ से कट कर देंगे। देखिए यहाँ से कट हो चुका है अब। और कॉर्नर वाली साइड में हम छोटे-छोटे कट्स लगाएंगे, फोल्ड करते समय कोई दिक्कत ना हो। देखिए इसको फोल्ड कर लेंगे, आप इस पर अच्छे से आयरन कर लें जिससे अच्छे से सेट हो जाए। मैं इस पर आयरन कर लूँगी। तो देखिए आयरन करने के बाद मैंने इसके किनारे पे सिलाई लगा दी है, जिससे ये कुछ इस तरीके से आया। अब नीचे की साइड से हम इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए यहाँ से हमने इसको फोल्ड कर लिया है। दूसरी साइड से भी हम इसको सेम तरीके से फोल्ड कर लेंगे।
तो देखिए दोनों साइड से हमने इसको फोल्ड कर लिया है। अब हमें यहाँ पे डोरी बनानी है। तो देखिए डोरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कर तकरीबन एक इंच चौड़ा कपड़ा लिया है। लंबाई हम उसकी अपने हिसाब से रख लेंगे। तो यहाँ पे मैं इस पर सिलाई लगा लूँगी और जितनी डोरी हमें चाहिए उतने पे मैं इसमें सिलाई लगा के इसको कंप्लीट कर लूँगी। आप अपने हिसाब से डोरी की लंबाई कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसको सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है। अब हम इसको सीधा कर लेंगे। तो देखिए इसको मैंने यहाँ पे सीधा कर लिया है। इसको ऐसे बराबर करते हुए यहाँ से अलग कर लेंगे। देखिए यहाँ से हमने इसको अलग कर लिया है। अब हम यहाँ पे हमने ये दो फैब्रिक के पीस लिए हैं, इनको मैं यहाँ से बराबर करते हुए यहाँ पे अटैच कर दूँगी और इनमें सिलाई लगा देंगे। दोनों में हमें सेम तरीके से कर लेना है। तो देखिए कंप्लीट हो चुके हैं। एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देंगे और राइट साइड टर्न कर लेंगे। तो दोनों को हमने यहाँ पे रेडी कर लिया है। अब हमें अपनी स्लीव्स को लेना है। अब इन डोरियों को हमें अपनी स्लीव्स में अटैच करना है। तो मैं यहाँ पे यहाँ पे फाइव इंच पे मैं यहाँ पे मार्क कर लूँगी। दोनों इंच पे, दोनों साइड हम फाइव फाइव इंच पे मार्क करेंगे और इन डोरियों को अटैच कर लेंगे। तो देखिए दोनों डोरी हमने यहाँ पे अटैच कर ली हैं और डिज़ाइन का फाइनल लुक कुछ इस तरीके से आया है। तो बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन यहाँ पे बन के रेडी हुआ है। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक और हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नए, तब तक के लिए बाय बाय।